हे गाइज वेलकम बैक, पोको लॉंजर यूजर्स के लिए यहाँ पे बहुती बड़ा एक अपडेट आया है, यहाँ पे देख सकते हो प्ले स्टोर में यह अपडेट आपको देखने को मिलेगा, जिसका वर्जन है 2.7.4.3 और यहाँ पे पुराना वाला वर्जन आपको दे आपकाउट कर लेना, तो यहाँ पे मैं अपडेट दिखा देता हूँ, पुराना वाला 2.7.4.2 का अपडेट था पुराना वाला और यहाँ पे आया है 2.7.4.3 तो यहाँ पे सबसे बड़ा एक चेंज है, एक फ्यूचर आया है, जो मुझे काफी कामाल का लागा, यहाँ सबसे पहला चेंज देख सकते हो, यहाँ पे सर्च आते हो, तो आपने रिसेंट में जो एप्लिकेशन यूज के है, यहाँ पे यह शो हो जाते है, तो इसको इन्हों ने आप्टिमाइज किया है, जो भी एप्लिकेशन आपने रिसेंट लिए सबसे ज्यादा यूज के है, यहार पर शूर हो जाते हैं और उसके साथ आप यहार पे ऊपर के three line के साथ आप setting में भी inter हो सकते हो यह तो future palaceप्वेले था और यहार पर जो lag आप यहार पर देख सकते हो कुई भी lag आप था और यहां पर 120Hz के साथ देखने को नहीं मिलता POCO X2 में और यहाँ पर सेटिंग में भी आपको काफी कमाल के सेटिंग से यहाँ पर देखने हो मिलते हैं Double Tap to Wake Up को भी काफी अच्छे से आपर Optimize किया है और Poco X2 में यह काफी अच्छे से चल रहा है तो यहाँ पर मैं आप भी बोल सकता हूँ कि यह जो Poco Launcher है और Poco X2 के लिए फिली यहाँ पर Optimize यहाँ पर हो चुका है और बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर देखने हो मिलते हैं पेसे लिए मेरा Poco X2 यहाँ पर AppDraw जब मैं स्क्रोल डाउन और Up करता था तो अभी मुझे बहुत सारे लैक्स यहाँ पर 120 हर्स के साथ देखने को मिल रहे थे तो यहाँ यहाँ पर स्वाल हो चुके है बाकि बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं इस लाउन्चर को डाउनलोड करके आप यूज कर सकते हैं डाउनलोड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं जैन दोस्तो